हाई दोस्तो परदेशी फ्लाइट हीटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि पासपोर्ट में आप अपना नाम कैसे चेंज करा सकते हो कैसे बदलवा सकते हो पासपोर्ट बनने के एक साल बाद दो साल बाद चार साल बाद या पाच साल बाद आपने अपना नाम चेंज कर लिया है कुछ बदलाओ किया है अपने नाम में तो फिर आप पासपोर्ट में अपना नाम कैसे चेंज करा सकते हो या फिर passport में आप surname add कराना चाहते हो या surname हटाना चाहते हो तो कैसे होगा इसके लाव साधी के बाद जो बहुत सारी महिलाएं अपने नाम change कर लेती हैं अपने husband का नाम add कर लेती हैं या और किसी वज़ा से अपना नाम change कर लेती हैं तो फिर वो passport कैसे बनवा सकती हैं या passport आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ इसलिए जो भी लोग passport में name change कराना चाहते हैं नाम correction का उनका कोई case है इस तरह से वो बदलाव चाहते हैं तो ये वीडियो वो आखिर तक जरूर देखें ताकि उनको पूरी जानकारी मिल सके लेकिन उससे पहले दोस पसंदा है तो प्लीज वीडियो को like और share जरूर कर दिया करें तो दोस्तों मान लीजिए suppose that आपने अनिल के नाम से अपना passport बनवाया है आपका अनिल नाम था 5 साल पहले और passport बने हुए 5 साल हो चुका है और उसके बाद आपने अपना नाम अनिल कुमार कर लिया यानि अनि क्योंकि जो आपके school के mark sheet है certificate है वो सारे अनिल के नाम से है और आपके और जो भी documents है चाया आधार या pen card या और जो आपके documents है वो भी अनिल के नाम से है तो किस तरह से ये अनिल कुमार होगा आपके passport पर तो दोस्तों इसके लिए आपको केवल आधार correction कराना होगा उस पर अनिल कुमार कराना होगा बाकी जो mark sheet है जो educational certificate है वो तो सही नहीं होता है वो जैसे है वैसे ही रहेगा अनिल है तो अनिल ही रहेगा उसमें आपको कुछ नहीं करना है आपको आधार correction कराना है इसके लवा सबसे जरूरी चीछ जो नाम परिवर्तन के लिए नाम change के लिए हो और आपने इस तारीक से अपना नाम अनिल कुमार कर लिया इसी नाम से अब आपको जाना वा पहचाना जाएगा तो ये इस्तिहार आपको ये विग्यापन ये advertisement आपको अकबार में देना होगा विग्यापन देने के लिए आप अपने area के किसी भी अकबार वाले से मिलेंग और उसको बताएंगे कि हमें नाम परिवरतन का advertisement देना है विग्यापन देना है और वो आपका विग्यापन कर देंगे और उस अकबार को जिस अकबार में आप विग्यापन देंगे जिस newspaper में आप विग्यापन देंगे उस newspaper को आपको appointment वाले दिन passport office में ले जाना है वहाँ आपका जो पासपोर्ट है वो अनिल से अनिल कुमार हो जाएगा फीक इसी तरह से दोस्तों मान लीजिए किसी का नाम हसनेन है उसके एजुकेसिनल डाकूमेंट्स में यानि जो हाई स्कूल की मार्ग सीट है इंटर की मार्ग सीट है या गरेजोशन की मार्ग सीट है सब पर उनका नाम हसनेन है, लेकिन बाद में उन्होंने अपना नाम मुहम्मद हसनेन अंसारी कर लिया, तो अब एक confusion है, कि जब उनकी मार्क स्रीट पर हसनेन है, और आधार कार्ड, पेंड कार्ड या और जो भी ID प्रूफ है, उस पर मुहम्मद हसनेन अंसारी हो चुका है, तो अब किस तरह से passport बनवाएं, क्योंकि मार्क स्रीट तो सही नहीं हो सकती है, तो कैसे passport बनेगा, तो इस case में दोस्तों, आपको न्यूस पेपर में, अकबार में एक विग्यापन देना होगा, advertisement देना होगा, कि आपका पहले नाम हसनेन था, लेकिन इस तारीक से आपने अप विग्यापन देंगे, उस अकबार को आपको passport आफिस में ले जाना पड़ेगा, appointment वाले दिन, उसके बाद आपका जो भी document से वो verify हो जाएंगे, और मुहमद हसनेन अंसारी के नाम से आपका passport बन जाएगा, आपको घबराने की या परिशान होने की जरूरत नहीं है, कि मार् लिजे सालनी था, और उन्होंने साधी किसी पंकट सिंग नाम से व्यक्ति से कर लिये, और आधार काड उन्होंने सालनी पंकट सिंग नाम से बनवा लिया है, उसको अपडेट कर लिया है, जबकि जो mark sheet है, उनकी जो educational documents हैं, उस पर केवल सालनी है, तो उनको भी same process अपनाना होगा कि साधी से पहले उनका नाम सालनी था, लेकिन साधी के बाद इस तारीक से उनका नाम सालनी पंकट सिंग हो चुका है, और इसी नाम से उन्हें अप जाना वा पहचाना जाएगा, उसके बाद दोस्तों जब ये विग्यापन देंगी, तो विग्यापन जिस भी अकब सरनेम को पंकस सिंग सरनेम में एड कराना चाहती है तो एड हो जाएगा इसी तरह से जो नाम चेंज वाले केस होते हैं चाहे वो सरनेम वाले हो या साधी के बाद जो नाम चेंज कराना चाहती है इसके लावा जिनका दो नाम होता है और दोनों नाम रखना चाहते हैं तो इस graduation की mark sheet मेर certificate में कोई तबदीली कराने की जरूरत नहीं होती है बेराल दोस्तो इस वीडियो में इतना ही इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल आपके जहन में है तो वो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं मैं कोसिस करूँगा आपके सवालों के जबाब देने की इसी तरह की helpful वीडियों के लिए आप परदेसी फ्लाइट यीटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले मिलते दोस्तों नेक्स वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक आप अपना ख्याल लगके हैं खुस रहें गुडबाई